हेलो दोस्तों, वेलकम टू मिस्टीरियस वर्ट, आज की हमारी ये वीडियो उन लोगों के लिए है, जो विज्ञान और रहसे से जुड़े विशों में रूची रखते हैं, हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं, क्योंकि अब दुनिया के सबसे वड़े रहसे से पर्दा उठ चुका है, आप मेंसे कई लोगों ने बर्मुडा ट्रेंगल का नाम तो जरूर सुनाओगा, बर्मुडा ट्रेंगल नौर्थ अट्लांटिक महासागर का वो हिस्सा है, जिसे डेविस ट्रेंगल भी कहा जाता है, दुनिया विज्ञान के शेतर में कहां से कहां पहुझ गया, लेकिन आज तक कोई भी बर्मुडा ट्रेंगल के रहसे का पता नहीं लगा पाया था, यह वो जगाए जहां पर एरक्राफ और शिप्स आश्चरे जनक तरीके से गायब हो चुके है हलाकि विज्ञानिकों ने अब बर्मुडा ट्रेंगल के बारे में जो नई थियोरी दिया है, उसने कई सवालों का जवाब दे दिया है, लेकिन उससे पहले आपके लिए बर्मुडा ट्रेंगल के बारे में जान लेना जरूरी है, ताकि आप भी समझ सके कि इस इलाके को इ लोग दरारों की यहां ही जिसके अंदर विमान का रडार जहां पर Magnetic Disturbance की वज़ा से कमपास ठीक से काम नहीं करता है। Experts का मानना है कि कमपास के ठीक से काम ना करने की वज़ा से Aircraft और समुदरी जाज गायब हो जाते हैं। यहां से गुजरने वाले लोगों ने समय समय पर अपने अनुभव रिकॉर्ड किया है। और इन लोगों ने दावा किया है कि उन्हें यहां बादलों की एक सुरंग नजर आती है। जिसके अंदर विमान का रडार काम करना बंद कर देता है। बर्मुदर ट्रैंगल के अंदर फसने के बार बारी दुनिया से संपक तूड़ जाता है। साइन्टिस्ट इसे एलेक्ट्रोनिक फॉग भी कहते हैं। यह एक ऐसा फॉग है जो समुदर से उड़ता है और आसमान तक पहुंसते पहुंसते बंदर का रूप ले लेता है। जब भी कोई विमान या समुदरी जाज बर्मुदर ट्रैंगल के उपर से गुजरता है वो वापस नहीं लोडता। सिर्फ एक घटना को छोड़ दिया जाए तो किसी भी जाज या विमान का मलबा तक यहां नहीं मिला। बर्मुदर ट्रैंगल का विशय बहुत ही रोचक है। इसलिए इस पर कई किताबे और मूवी भी बन चुकी है। अब आपको उस थियोरी के बारे में बताते हैं जिसने बर्मुदर ट्रैंगल के रहसे काफी हद तक सुलजा दिया। अमेरिका के विज्यानिकों ने दावा किया है कि बर्मुदर ट्रैंगल पे होने वाले हाथसों के लिए 273 किलोमेटर पति घंटे की रफ्तार से चलने वाला एक तुफान सबसे बड़ी वज़ा है। इस नए तरह की तुफान को एर बॉम कहा जा रहा है। विज्यानिकों के अनुसार बर्मुदर ट्रैंगल के उपर मौजूद हेक्सागनल क्लाउट्स इस तरह का दबाव बनाते हैं कि इस शेतर में हवाएं 273 किलोमेटर पति घंटे की रफ्तार से चलने लगती हैं और हवा के इस दबाव में एक विनाशकारी बॉम जैसी शक्त इक विशाल पैटन है जो शनी ग्रह के उत्री द्रूप पर पाये जाने वाले बादों से मिलता जुलता है बर्मुदर ट्रैंगल पर मौजूद यह बादल 32 किलोमेटर से लेकर 88 किलोमेटर की दाएरे में फैला हुआ है आपने ध्यान दिया होगा कि जब प्रित्री पर ते पिछले 100 वर्षों में बर्मुदर ट्रैंगल की वज़ा से 1000 लोगों की जान गई है वर्ष 1945 से 1965 के बीच बर्मुदर ट्रैंगल में 8 विमान रह समय तरीके से गायब हो गए थे एक अक्टूबर 2015 को एक समुदरी जहाज का मलवा बर्मुदर ट्रैंगल से गायब होने की एक आशा करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा हमारे इस वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए क्योंकि हम हर हफ्ते इसी प्रकार के रहसे में वीडियो अप्लोड करते हैं